नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए मालती जोशी जी की कहानी फेयरवेल। जग्गी आया जी, उसने तत्परता से जवाब दिया और पोर्च वाली अपनी खास पसंद की सीट छोड़कर फुर्ती से भीतर की ओर लपका। लेकिन हॉल के नंगे फर्श पर पांव रखते ही उसे होश आ गया कि साहब और मेम साहब तो घर पर ही है ही कहाँ, वे तो एसपी साहब के यहाँ लंच पर गए हैं। जग्गी आया और मुंह से फिसलते हुए जी को उसने बीच में ही निगल लिया। उसे मालूम है वर्मा बाबू की आवाज़ है यह, और वह लोगों की ज़्यादा जी हुजूरी नहीं करता। आराम से चलता हुआ डाइनिंग हॉल में आया और कमर पर हाथ रखकर वहां का नज़ारा देखने लगा। पूरा कमरा पुराने अखबारों, लकड़ी के खोखों, टाट के टुकड़ों और कील हथौड़ियों से अटा पड़ा था। दफ्तर के तीन चार चपरासी और एक कारपेंटर पैकिंग में व्यस्त थे। वर्मा बाबू एक स्टूल पर बैठे चुटकियों से जमाई भगाने का यत्न कर रहे थे। साहब ने उनकी ड्यूटी बंगले पर लगा दी है ताकि काम वालों पर नज़र रख सके, और मेम साहब ने जग्गी से कह रखा है कि वह वर्मा बाबू पर नज़र रखे। बड़ा ही काइया आदमी है। अरे भाई जग्गी, पानी वानी तो पिला, तू तो बाहर जाकर ही बैठ गया लाट साहब की तरह। किचन में कांच के दो गिलास रखे हुए थे, जग्गी उन्हें ही भरकर ले आया। अरे यह कहाँ का पानी लाया रे भैया, बड़ा गर्म है। बाबूजी ने पहला घूंट भरते ही मुंह बिचका कर कहा। नल से ही तो लाया हूँ, उसने भी लापरवाही से जवाब दिया। क्यों, वो तुम्हारा फ्रिज कहाँ गया? पैक नहीं हो गया कल? अरे हाँ, भूल ही गया था, लेकिन भैया घड़ा वड़ा रखा करो, साहब लोग क्या पानी नहीं पीते? जग्गी चुप रहा। उसने यह बतलाना जरूरी नहीं समझा कि मेम साहब के कमरे में एक सुराही है और बड़ा सा आइस बॉक्स भी। काम कितनी देर में ख़त्म होगा साहब? उसने कुछ देर बाद पूछा। क्यों भैया, तुम्हें क्या तकलीफ हो रही है? मुझे खाना खाने जाना है। मजे हैं तुम्हारे गुरु, साहब लोगों के साथ खूब दावतें खा रहे हो। बाबूजी घड़ी देखना, कारपेंटर ने कहा। सवा बारह बजे हैं, तो मैं चलता हूँ, ढाई बजे फिर आऊँगा। ठीक है, मैं भी आध पौन घंटे में घर तक हो आता हूँ, तब तक तुम लोग ये सब समेट कर रख देना। और कारपेंटर के पीछे पीछे वर्मा बाबू की साइकिल भी फाटक से बाहर निकल गई और फिर एक एक करके सभी खिसकने लगे। भूख सभी को लगी थी और यहाँ पानी तक का इंतजाम नहीं था। राम भरोसे बतला रहा था कि शरण साहब के यहाँ पैकिंग हुई थी, तब दो तीन दर्जन ठंडी बोतलें रोज आती थीं। ज्ञानी साहब ने तो रोज सुबह शाम चाय समोसे की भी व्यवस्था कर दी थी। नसीम साहब के ज़माने में उनकी बातें सुन सुनकर जग्गी बेचैन होता जा रहा था। उसकी जेब में एक रुपया पड़ा कुनमुना रहा था और वह सोच रहा था कि ये लोग टले तो वह पास के होटल में छोले या डोसे की एक प्लेट खाकर आए। एक रुपये में और आता भी क्या है।
तुम तो उस्ताद माल टाल उड़ाओगे, हम तो दाल रोटी का टकाएँ, माता दिन ने उसकी पीठ पर धौल जमाते हुए कहा तो वह कटकर रह गया। सबसे ज़्यादा परेशानी तो उसे तब हुई जब राम भरोसे अपना अंगोछा बिछाकर वहीं हॉल के ठंडे फर्श पर लेट गया। अरे पंखा चला दे तो यार, उसने जग्गी से कहा। क्यों तुम घर नहीं जाओगे? अरे नहीं, अपन तो आज उपासे हैं। और वह करवट बदलकर आराम से खर्राटे भरने भरने लगा। जग्गी सीढ़ियों पर बैठा अपनी किस्मत को कोसने लगा। उसे सड़क की रौनक में भी कोई मजा नहीं आ रहा था। उसे तो शिव शंकर होटल की कांच जड़ी मेजें याद आ रही थी। सुबह सिर्फ नाश्ते में बचे हुए दो टोस्ट और थोड़ी दाल मोटी उसके हिस्से में आई थी और उसका गठीला शरीर उसे कब का हजम कर चुका था। मालटाल हूँ, उसे माता दिन के शब्द याद आए और वह तिलमिला उठा। अभी कोई उसे अगर होटल में बैठा देख ले तब कैसा लगेगा। चार आठ आने की चीज खाने से पेट तो नहीं भरता, लेकिन कम से कम वहाँ इज्जत तो मिलती है। साहब लोगों की दावतों से तो अच्छी ही है। उसे परसों रात वाली बात याद आई। साहब लोग चोपड़ा साहब के यहाँ डिनर लेकर लौटे थे। मेम साहब ने लौटते ही बताया, तुझे मिसेस चोपड़ा ने खाने के लिए बुलाया है। जग्गी एकदम खुश हो गया। खाने के नाम से नहीं, बल्कि उसे इस बात की खुशी थी कि चोपड़ा मेम साहब उसे भूली नहीं, वरना साहब की तो रोज दावतें होती हैं, किसने उसे बुलाया। जरा ढंग से तैयार होकर वह चोपड़ा साहब के बंगले तक पहुंचा। तब दस बज चुके थे। उसने डरते डरते घंटी बजाई। बड़ी देर बाद खुद साहब ने ही दरवाज़ा खोला। क्या है? उन्होंने रूखी आवाज़ में पूछा। अब वह अपने मुंह से क्या कहे, सहमे से स्वर में इतना ही कह पाया, मेम साहब ने बुलाया था। उसके लिए दरवाज़ा छोड़कर जब साहब भीतर चले गए तब वह धीरे से अंदर आ गया। अरे वह मिस्टर विश्वास का नौकर आया है, तुमने बुलाया था? भीतर से आवाज़ें आ रही थी। अरे मैंने काहे का बुलाया, मिसेस विश्वास बोली। किचन सारा समेट दिया है आज, उसे एक अकेले के लिए। अजीब कंजूस लोग हैं, दो रुपए देकर बाजार नहीं भेज सकते। आ, आप जरा धीरे तो बोलिए, इन लोगों के कान बड़े लंबे लंबे होते हैं। चोपड़ा साहब फिर कुछ नहीं बोले। जग्गी ने सब सुन लिया था। उसका मन हुआ भाग जाए, पर पांव जैसे जम से गए। पम्मी, मिसेस चोपड़ा की थकी सी आवाज़ है। क्या है मम्मी? दूसरे कमरे से रोनी सी आवाज़ है। अरे वो जग्गी आया, उसे खाना निकाल दे। हाँ मम्मी आप दे दीजिए ना, हमें नींद आ रही है। जरा सा काम नहीं करेगी कभी, यह भी नहीं सोचती कि मम्मी दिन भर खपती रहती है। बड़बड़ाती हुई मिसेस चोपड़ा बाहर निकली। उन्होंने बड़ा सा चोंगा पहन रखा था और बिना मेकअप के चेहरा अजीब रूखा रूखा सा लग रहा था। उन्होंने फ्रिज खोला, एक प्लेट में कुछ सामान निकाला और जग्गी से कहा, भीतर वाले बरामदे में बैठकर खा लेना, समझे? और कमरे तक जाते जाते फिर एक बार मुड़ी और बतलाया, प्लेट धोकर रख देना, समझे? जग्गी ने प्लेट देखी, चार पूड़ियाँ, सूखे आलू, लौकी का रायता, अचार की एक फांक, बस।
चार पूड़ियाँ खाकर वह पाँच मिनट बैठा रहा, फिर हाथ धोकर उसने नल का पानी पिया, प्लेट धोकर रख दी और दरवाजे के पास खड़े होकर के कहा, मैं जा रहा हूँ मेम साहब। ठीक है, भीतर से आवाज़ आई और फिर एक फुसफुसाहट, जरा पीछे पीछे चले जाइए ना दरवाजे तक। जग्गी का मन हुआ लौटते ही मेम साहब को सारा किस्सा बता दे, पर वह लौटा तब तक सारा घर सो रहा था सिवा चौकीदार के, जो फाटक पर बैठकर बड़ी बीड़ी पी रहा था। जग्गी ने उसके पास बैठकर दो चार कशड़िए इधर उधर की बातें की और सोने चला गया, लेकिन अपमान के दंश ने उसे सोने भी नहीं दिया। इन चोपड़ा मेम साहब का कितना काम करता रहा है वह, अक्सर ही तो उनके नौकर छोड़ जाते हैं। तब जग्गी आटा पिसवा लाता है, मिट्टी के तेल और कोयला ला देता है। बेबी के लिए रिक्शा ला देना तो रोज का ही काम है। उस बार गणेशी पूरे पंद्रह दिन तक बीमार रहा, लेकिन उसकी दोस्ती के कारण जग्गी अपने घर का काम निपटाकर वहां खटता रहा। बाद में खुश होकर जब मिसेस चोपड़ा ने उसे दो रुपये बीड़ी पानी के लिए दिए थे, तब गणेशी इतना बिगड़ा था। अजीब बौड़म है तू, क्यों लिए रुपये फेंका था मुंह पर? गणेशी ठीक ही कहता था, महान कंजूस और मतलबी हैं ये लोग, इनके लिए मर भी जाओ तो इन्हें कोई दर्द नहीं होता। बेमतलब किसी को एक गिलास पानी तक नहीं दे सकते ये लोग। सुबह तक बड़ी मुश्किल से सब्र हुआ उसे। मौका मिलते ही मेम साहब को सारा किस्सा सुना दिया उसने और खूब नमक मिर्च लगाकर। साहब बगल वाले कमरे में शेव बना रहे थे। उसे मालूम था उसने जानबूझकर यह समय चुना था। कानों में जरा भनक पड़ते ही साहब बिफर उठे। क्यों भेजती है उसे यहाँ वहाँ? शहर भर के होटल क्या बंद हो गए हैं? अभी इसी दम उसे रुपए निकाल कर दे दो। साहब तो कहकर छुट्टी पार गए, लेकिन मेम साहब को पता नहीं क्यों याद ही नहीं रहा। उस दिन लंच छोटे साहब के यहाँ यानी कि भरद्वाज साहब के यहाँ था। ठीक साढ़े ग्यारह बजे वे लिवाने आ पहुंचे। जीप में बैठते हुए मेम साहब ने जग्गी को निकालकर दो रुपए दिए कि कहीं जाकर कुछ खा लेना। बाप रे, भारद्वाज साहब तो एकदम पानी पानी हो गए। यह क्या कर रही हैं मैडम आप? इसका निमंत्रण तो हमारे यहाँ बबलू ने खास तौर से उसके लिए कहा है। मजबूरन उसे साथ में जाना ही पड़ा। जब तक साहब लोगों का खाना पीना होता रहा, वह बाहर गाड़ी में बैठा बबलू से खेलता रहा। बबलू बड़ा प्यारा बच्चा है। इधर जग्गी से उसकी गहरी दोस्ती हो गई। साहब का संदेश लेकर कई बार आता जाता रहा वह बंगले पर। तब साइकिल पर बबलू को एक बार घुमा लाने की ड्यूटी उसे देनी होती थी और वह खुशी खुशी कर लेता था यह काम। अंदर जब उसकी खाने के लिए बुलाहट हुई तो वह चौंक गया। यह क्या, उसकी थाली भरी हुई है? बबलू की मम्मी क्या उसे कोई राक्षस समझ बैठी है? अगर वह चुपचाप खाना शुरू कर दे तो अभी वह कहती फिरेंगी कि साहब गांव से नौकर तो लाए हैं, लेकिन उसे खाना भी नहीं देते। बेचारे हमेशा अधपेट रहता है, जब भी जितना भी दे सब भकोस जाता है। वह चुपचाप थाली की ओर देखता रहा, खड़ा रहा।
क्या सोच रहा है? मिसेस भारद्वाज ने टोका। यह बहुत ज़्यादा है साहब, उसने नम्रता से कहा। अरे वाह, तू भी साहब ही नखरे सीखने लगा। चल बैठ, जितना खा सके खा लेना। और वह भुनभुनाती हुई अंदर जा रही थी। अब इसके लिए निकाला हुआ खाना भला मैं कहाँ रखूंगी लेकर? बरामदे में एक और अपनी थाली लेकर वह चुपचाप बैठकर कौर निकलने लगा। बड़ी देर बाद उसका ध्यान मीठे की ओर गया। गिनकर देखा पूरे सात रसगुल्ले थे। कल रात मिसेस चोपड़ा ने चार पूड़ी और सूखे आलू दिए थे, वह तो ठीक थी, लेकिन इतने रसगुल्ले, इतने रसगुल्ले से कोई उसे कोई क्यों देने लग गया? बंगले पर बड़ी बड़ी पार्टियां उसने देखी हैं और उसका मन एकदम खराब हो गया। पिछवाड़े जाकर उसने सारी थाली बागीचे में एक पेड़ के तने में उलट दी। अब कहे तो कहती रहे, मिसेस भारद्वाज के बंगले पर रहकर उसका दिमाग सातवें आसमान पर पहुंच गया है। गनीमत थी कि रात का डिनर क्लब में और इस वक्त लंच एसपी साहब के यहाँ था, नहीं तो वहां भी उसे उस साथ घिसटना पड़ता। गाड़ी का परिचित हॉर्न सुनते ही वह उछलकर खड़ा हो गया। गाड़ी पोर्च में आकर रुकी और उसे यह जानकर घोर निराशा हुई कि उसमें सिर्फ खांडे राव था। साहब लोग कहाँ हैं? उसने पूछा। एसपी साहब के यहाँ, अभी अभी तो छोड़कर आ रहा हूँ। फिर सुबह से अब तक क्या करते रहे? अरे भाई बड़े आदमी हैं, दस जगह निमंत्रण होता है उनका। मेरी तो खुद समझ में नहीं आ रहा कि वहाँ खाना क्या खाएंगे, खाक। और यहाँ देखो सुबह से भूखे कलप रहे हैं। खींच के कारण उसकी आवाज़ रोनी रोनी हो गई। क्यों क्यों क्या बंगला जो मेरे जिम्मे छोड़ गए हैं, ताला डाल जाऊं तो राम भरोसे भीतर सो रहा है। तुम रुकोगे यहाँ कुछ देर? अभी दस मिनट में सामने वाले होटल से खाकर आता हूँ। होटल में जाएगा, चल मेरे साथ, खांडेराव ने बोला। और यहाँ राम भरोसे है ना, अच्छा आदमी है वह। लेकिन साहब उनकी फिक्र छोड़, मैं जाऊंगा तभी तो आएंगे वह। राम भरोसे पर बंगला सौंपकर वह गाड़ी में जा बैठा तो खांडेराव ने उसे बतलाया कि ट्रक शाम को लग रहा है और शायद रात को ही रवाना हो जाएगा। जग्गी को साथ जाना है, कपड़े वपड़े समेटकर तैयार है। यह संदेश लेकर ही साहब ने उसे बंगले पर भेजा था। जाने की बात सुनते ही वह उदास हो गया। दो चार दिन से उसकी तबीयत बड़ी अनबनी हो रही थी। शायद इसी कारण एकाएक उसे यह शहर बहुत प्यारा, बहुत अपना लगने लगा। आंखों के सामने से फिसलती हुई सड़कें, गलियां, बिजली के खंभे, दुकानें, लोगों के चेहरे, सब कुछ बड़े जाने पहचाने से लगे। चार साल पहले गांव से आया था तो यही सब देखकर कितनी दहशत होती थी। अब पता नहीं वह नया शहर कैसा हो, पता नहीं वहाँ उसे कैसे दोस्त मिलेंगे, मिलेंगे भी या नहीं। उसे भोला, गणेशी, चतुरलाल, घीसा सब लोगों की याद आने लगी। जाने से पहले सबसे एक बार मिल लेता तो ठीक था, पर वह तो तीन चार दिन से ऐसा बंध गया है और उसे सहसा साहब पर गुस्सा आने लगा। एकदम कह दिया शाम को ट्रक के साथ जाना है। क्यों? मिलने वाले सिर्फ आपके ही हैं, हमारा कोई नहीं।
गाड़ी एकाएक रुकी तो उसने खिड़की से बाहर मुंह निकाल कर देखा। बाप रे, यह कहाँ ले आया खांडेराव? इस होटल में तो घुसते भी डर लगता है। चल एक एक कप चाय पियेंगे। वह चुपचाप उसके पीछे उतर पड़ा। कांच वाले दरवाजे को भीतर ठेलकर अंदर पांव रखा तो उसे लगा इस अंधेरे में वह खो जाएगा। थोड़ी देर बाद रोशनी कुछ साफ हुई और खांडेराव के बगल में जाकर बैठ गया। दो चाय दो समोसे, खांडेराव ने ऑर्डर दिया और जग्गी मन ही मन हिसाब करने लगा। उसे अपने कंगलेपन पर बड़ी खींच आई। उसने मन ही मन निश्चय कर लिया कि इस बार वह मेम साहब से कहेगा पूरी की पूरी तनख्वाह घर ना भेजा करे, जेब खर्च के लिए कुछ तो पास होना चाहिए। क्या खाना और कपड़ा ही सब कुछ होता है? दोस्तों को एक बीड़ी एक चाय तक नहीं पिला सकता। चल जल्दी से चाय पी फिर चलेंगे। घर? हाँ, खाना खाने। उसे एक अजीब सा संकोच हुआ आया। एक तो होटल का बिल भी उसने दिया और अब खाना भी। आखिर इस आदमी के साथ मेरा रिश्ता ही क्या है? हाँ, इसकी चमचागिरी जरूर की है। फ्रिज का ठंडा पानी पिलाया है। जब जब भी चाय देने का मौका आया उसे खूब खौलाकर कड़क करके बनाकर दी है। गोल टेबल से एक आध सिगरेट भी कभी कभार उठाकर खांडेराव को दी है, और वह सब इसलिए कि गाड़ी चलाना सीख जाऊं। ड्राइवर बनकर गाड़ी में बैठने का रौ भी कुछ और है। खांडेराव ने के घर जग्गी कई बार हुआ आया था। अक्सर वक्त बेवक्त साहब को उसकी जरूरत पड़ जाती, लेकिन आज की बात तो एकदम दूसरी थी। खांडेराव ने जाते ही बीवी से कहा, सुमन, ये हमारा दोस्त जा रहा है आज, झटपट बढ़िया सा खाना बनाओ, फिर तीन बजे बंगले पर भी पहुंचाना है। खांडेराव की बीवी मुस्कुरा दी। उसने चुपके से वह झोला उठा लिया जो खांडेराव साथ लाया था। रास्ते में रुककर उसने दो चार चीजें खरीदी थी, लेकिन तब जग्गी ने उस पर कोई ध्यान नहीं दिया था। एक ही दिन में कितने पैसे फूंक डाले इसने मेरे लिए, वह सोच सोच कर परेशान होता रहा। अंदर वाले कमरे से रसोई घर की भीनी भीनी महक उठती रही और वह बाहर बैठा खांडेराव से उसके बच्चों से बतियाता रहा। चार साल की उषा ने उसे मैके चली जाऊंगी वाला नाच नाच कर दिखाया। दो साल का गोल मटोल पप्पू बहन की नकल उतारता हुआ मटकता रहा। समय कैसे बीत गया पता ही नहीं चला। भीतर से बुलावा आया तब उसने भी खांडेराव की तरह हाथ पांव धोए और पप्पू को लेकर रसोई में पांव रखा। लंबी सी दरी बिछी हुई थी और दो बड़ी सी पीतल की चमचमाती थालियों में खाना लगा था। रंगोली की एक बेल सी दोनों थालियों के चारों ओर थी। बैठो, खांडेराव ने कहा और वह अभिभूत सा बैठ गया। मीठे चावल, आलू बैंगन की सब्जी, खीरे का रायता और लहसुन की चटनी। खांडेराव की बीवी गरम गरम फुलके उतार रही थी। अरे आपने यह इतना सब? वह कुछ कहना चाहता था पर कोई अच्छी सी बात याद ही नहीं आई। इतना सब क्या है, थोड़ी सी देर में जो बन सका बना लिया। उषा के पापा की तो यही आदत है, पहले से कभी कुछ बताएंगे नहीं, उषा की मम्मी ने कहा। उसका मुस्कुराता चेहरा सिगड़ी की आंच में तपकर तंबई हो गया था। वह चुपचाप खाना खाता रहा। थोड़ी देर बाद खंडेराव ने कहा, तेरी भाभी क्या कह रही है सुना? भाभी? उसने चौंक कर सिर उठाया। वह उसी तरह मुस्कुरा रही थी। मैंने कहा, बंगले के लोग हो आप, यह खाना अच्छा नहीं लगा होगा? वाह, अच्छा क्यों नहीं लगेगा? बंगले का खाना रोज ही तो खाता हूँ, पर घर का खाना तो आज ही नसीब हुआ है। उसे खुद ही आश्चर्य हुआ कि इतनी अच्छी बात कैसे कह गया वह, या घर की याद ही उसे यह कहलवा गई थी। घर कहाँ है? भाभी ने पूछा। कोसपुरा, उन्नाव जिले में। कौन कौन है घर पे? अम्मा, दो बड़े भाई, दो छोटी बहनें। पिता नहीं है? भाभी ने पूछा। नहीं है तभी ना। और उसने अपनी नौकरी का कच्चा चिट्ठा सुना दिया। चार साल पहले वाला आठ दस साल का गंवार असहाय जग्गी उसकी आंखों के सामने घूम गया। सारी गाथा वह विस्तार से सुना गया। इतने दिनों तक मन में दबी पड़ी व्यथा किसी से कहने का मौका ही नहीं मिला था। गांव जाता है तो वहां भी अपना शहरी तामझाम और बातचीत का दिखावा करने में दिन बीत जाते हैं। अम्मा की गोद में सिर रखकर अपना मन हल्का कर लेने की इच्छा होती है। फिर लगता है क्यों उसे व्यर्थ की चिंता में डाला जाए। और अब तो वह पहले किसी परेशानी भी नहीं रही। काफ़ी चुस्त होशियार हो गया है वह। पहले तो बाप रे एकदम बुद्धू था। एक बार बाहर चाय मंगवाई गई तो सिर्फ प्यालों में डालकर ले गया था वह। जब प्लेटों में कोई पीता ही नहीं तब ले जाने से फ़ायदा। लेकिन उसका तर्क किसी को पसंद नहीं आया और उसको खूब डांट पड़ी थी। एक बार मेहमानों के सामने उसने अपनी एक गीली सी प्लेट कमीज से पोंछ दी। इतना बिगड़ी थी मेम साहब तब, और जग्गी बेचारा बार बार समझाता रहा कि लगदग धुली कमीज है उसकी, कोई गंदी थोड़ी ही है। लेकिन मेहमानों के सामने तो किरकिरी हो जाने का दुख बड़ी मुश्किल से भुलाया जा सका था। एक बार स्टोर रूम की चाबी खो गई थी तो उसे पड़ोस के बंगले से प्लायर लाने के भेजा। उसने सीधे जाकर ताला तोड़ने की फरमाइश ही कर दी। फिर तो वह बौखलाई मिसेज मन्नी, यहाँ कोई चोर डाकू बसते हैं जो ताला तोड़ने मांगने आ गए। ऐसा ही एक किस्सा बुखार नापने की मशीन का भी था। उसके किस्से सुन सुनकर खांडेराव बहुत हंसता रहा और उसकी बीवी की आंखें गीली होती रही। कुछ देर बाद उसने याद दिलाया, चलो गुरु तीन बज रहे हैं। और जग्गी एकदम वर्तमान में लौट आया। वर्तमान जहां भुन भुनाती मेम साहब, गुर्राते हुए साहब जी और ढेर सारा काम और काम सिर्फ काम। वह उठ खड़ा हुआ। उसने भाभी से दोनों हाथ जोड़कर नमस्ते की। अब कब आना होगा? देखो, जग्गी ने कहा। इससे अधिक उससे बोला ना गया। जग्गी काका नमस्ते, उषा ने कहा। नमस्ते, छोटे पप्पू ने हाथ जोड़ दिए। जग्गी ने एकदम उस गुल गोतने बच्चे को गोद में उठा लिया और सहेज कर रखा हुआ एक रुपए का नोट उसे पकड़ा दिया। अरे अरे, यह क्या कर रहे हो? पति पत्नी दोनों ने उसका हाथ पकड़ लिया। इतना भी नहीं कर सकता क्या मैं? उसने रूंधे हुए गले से कहा और गीली आंखें छिपाता हुआ भागकर गाड़ी में जा बैठा।